नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे Easy Naukri यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे current affair rapid revision part two, revision class two है। Very very important video, complete video, video को अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन है, वैश्विक नवाचार सूचकांक 2021 में कौन सा देश शीर्ष पर रहा? तो दोस्तों ये जो क्वेश्चन है ये कल ही यानी कि 16 दिसंबर सेकंड शिफ्ट में दोस्तों इलाहाबाद एआरओ की परीक्षा में पूछा भी गया था। मैं हमेशा वही क्वेश्चन कराता हूँ जो एग्ज़ाम की दृष्टि से इम्पोर्टेंट है और एग्ज़ाम में पूछे भी जाते हैं। तो दोस्तों इस सूचकांक में जो टॉप देश रहा वो स्विट्जरलैंड रहा। अगर मैं भारत की बात करूँ तो भारत इस सूचकांक में छियालीसवीं पोजीशन पर रहा। अगर मैं बात करूँ ये कौन निकालता है ये रिपोर्ट, तो दोस्तों विपो एक संस्था है जिसका पूरा नाम है वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन, उसके द्वारा ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स या वैश्विक नवाचार सूचकांक निकाला जाता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। दोस्तों अगर आप पहली बार हमारे Easy Naukri यूट्यूब चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ के साथ बेल आइकॉन ज़रूर क्लिक करें जिससे कि हमारी वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। अगर वीडियो की Pdf फाइल आपको चाहिए तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम का लिंक दे रखा है, क्लिक करके ज्वाइन करके वहां से इसकी Pdf डाउनलोड कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में किस देश ने अपना पहला टी ट्वेंटी क्रिकेट पुरुष विश्व कप 2021 जीता है? क्रिकेट तो आप देखते ही होंगे, आपको पता भी होगा। तो दोस्तों ये जो जीत लिया है ये ऑस्ट्रेलिया ने जीत लिया है। ये इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि दोस्तों ऑस्ट्रेलिया ने अपना पहला टी ट्वेंटी क्रिकेट पुरुष विश्व कप जीता है। दोस्तों ये आपको ध्यान में रखना है। जो भी हमेशा पहली बार होता है वर्ल्ड में या इंडिया में, वो हमेशा इंपॉर्टेंट होता है एग्जाम में। तो ये दोस्तों ऑस्ट्रेलिया ने जीता, किसे हराकर? न्यूजीलैंड को हराकर ये टी ट्वेंटी विश्व कप अपने नाम किया। ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। और दोस्तों ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर हैं, ऑलराउंडर है, जिनका नाम है मिचेल मार्श, उनको इस मैच में जो फाइनल हुआ था ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के बीच, उसमें मैन ऑफ the match इन्हें चुना गया था। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में क्वाड शिखर सम्मेलन 2021 सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सम्मेलन है दोस्तों, क्वाड शिखर सम्मेलन। क्वाड में दोस्तों क्वाड का मतलब ही चार होता है, इसमें चार देश होते हैं, हमेशा ध्यान रखिएगा दोस्तों। इसमें देखो पहला दे, देश है यूएसए, दूसरा भारत, तीसरा दोस्तों ऑस्ट्रेलिया और चौथा है जापान। तो दोस्तों याद रखना चार देश हैं। आपसे स्टेटिक जीके में पूछ सकता है कि क्वाड में चार देश कौन सकते कौन कौन से हैं। तो इंडिया से शुरुआत कीजिएगा, इंडिया, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया और जापान, ये चार देश हैं। और हाल ही में इसमें first ever in person summit हुई है इन क्वाड शिखर सम्मेलन, इन क्वाड कंट्रियों के बीच। क्वाड की फुल फॉर्म होती है दोस्तों क्वाड्रिलेटरल फ्रेमवर्क। और दोस्तों इनकी जो चार लीडर हैं क्वाड कंट्रियों के, उनकी एक मीटिंग हुई है दोस्तों, जिसे कहते हैं हम इन पर्सन समिट। और दोस्तों ये कहाँ हुई है? ये हुई है यूएसए। तो दोस्तों क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, क्वाड शिखर सम्मेलन 2021 सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? तो दोस्तों हाल ही में ये अमेरिका में आयोजित हुआ और इसकी अध्यक्षता की थी अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन के द्वारा। चार देश में बता चुका हूँ दोस्तों कौन कौन से होते हैं, ऑस्ट्रेलिया होता है, इंडिया होता है, जापान होता है, अमेरिका होता है इसमें। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, हाल ही में ऑस्ट्रावा ओपन 2021 टेनिस चैंपियनशिप किसने जीत ली है? तो दोस्तों ये ऑस्ट्रावा ओपन की वुमेन्स डबल टाइटल था जो कि सानिया मिर्जा और शुआई जोंग, आप देख सकते हैं सानिया मिर्जा और शुआई जोंग दोनों ने दोस्तों ये मिक्स यानी कि डबल वुमेन के डबल जो टेनिस होता है चैंपियनशिप वो जीत लिया ओस्ट्रावा ओपन। ओस्ट्रावा कहाँ स्थित है? सीजेट रिपब्लिक देश में स्थित है और ये काफ़ी चर्चा में रहा था दोस्तों। सानिया मिर्जा ने ये ओपन जीता है मिक्स्ड में, तो ये आपको ध्यान में रखना है, पूछा जा सकता है खेल से ये। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, गेलफेंड चैलेंज 2021 शतरंज का खिताब किसने जीत लिया है? तो दोस्तों ये जीत लिया है डी गुकेश ने। किसने जीत लिया है? डी गुकेश ने जीत लिया है। इस चैंपियनशिप का नाम है गेलफेंड चैलेंज चेस टाइटल 2021। डी गुकेश ने दोस्तों प्रज्ञानंदा को हराकर ये शतरंज का खिताब अपने नाम किया। पूछा जा सकता है दोस्तों, शतरंज से संबंधित है ये। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, वैश्विक भुखमरी सूचकांक 2021 में भारत की रैंक क्या है? अगर मैं बात करूं ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2021, दोस्तों कुछ जो इंडेक्स हैं वो इतने पुराने, इतने पीछे के पूछ लिए जाते हैं जो आपको याद नहीं रह गए, तो ये हमेशा ध्यान रखना ग्लोबल हंगर इंडेक्स में इंडिया की रैंक कितनी है। तो इस बार जो इंडिया की रैंक आई वो 101 आई, ये आपको ध्यान में रखना है। और इसको जो टॉप्ड किया यानी कि जहाँ नो हंगर है, नो हंगर, कोई भुखमरी नहीं है, वो है दोस्तों चाइना, कुवैत, ब्राज़ील, यानी कोई भी देश टॉप पर नहीं रहा। अगर मैं बात करूं ये किस संस्थान के द्वारा निकाली जाती है ये रिपोर्ट, तो दोस्तों Concern World Wild and Wealth Hunger Life के द्वारा ये वैश्विक भुखमरी सूचकांक 21 से पब्लिश किया गया, ये आपको ध्यान में रखना है। इंडिया की रैंक आई इसमें 101। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, हाल ही में किस राज्य के हाथी मिर्च और तामेंगलोंग संतरे को जीआई टैग प्रदान किया गया? तो दोस्तों इसका नाम है हाथी मिर्च और तामेंगलोंग संतरा। अगर मैं हाथी मिर्च की बात करूं, इसे इंग्लिश में हम कह देंगे सिरार खोंग चिली और तामेंगलोंग ऑरेंज, जो कि मणिपुर राज्य से संबंधित है। पूछा जा सकता है हाथी मिर्च किस राज्य की है जिसे जीआई टैग प्रदान किया गया है, तो दोस्तों ये मिला है मणिपुर राज्य को, ये आपको ध्यान में रखना है। और ये मणिपुर के उखरुल डिस्ट्रिक्ट में उगाई जाती है ये जो हाथी मिर्च है दोस्तों, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों, इसे हाथी मिर्च के नाम से जानते हैं। अगर इसका ओरिजिनल नेम की मैं बात करूं तो दोस्तों इसे सिरारा खोंग चिली भी कह देंगे। मणिपुर के उरुकुल, उखरुल डिस्ट्रिक्ट में ये उगाई जाती है।
और मणिपुर राज्य बिल्कुल सही है। अगर मैं बात करूं जीआई टैग की, तो दोस्तों ये जो जीआई टैग दिया जाता है ये दस वर्ष के लिए दिया जाता है और इसके बाद पुनः रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता है इस टैग के लिए। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। आयुष आपके द्वारा अभियान हाल ही में किस मंत्रालय ने लॉन्च किया? कई बार ये क्वेश्चन मैं आपको करा भी चुका हूँ और यूपीपीएससी की आरओ एआरओ परीक्षा हुई थी दोस्तों, उसमें भी ये करंट अफेयर में क्वेश्चन पूछा गया था आयुष आपके द्वार। तो दोस्तों ये जो कंपेगन है दोस्तों, ये जो लॉन्च किया है ये आयुष मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया था। बेसिकली इसमें किया क्या जाएगा, जो आ, मेडिकल प्लांट्स है दोस्तों वो डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे, यानी कि सैपलिंग का मतलब होता है पौधा। जो मेडिकल प्लांट से संबंधित जो पौधे होते हैं उन्हें यानी कि भारतवर्ष के घरों में पिचहत्तर लाख एक साल में भेजे जाएंगे इस आयुष आपके द्वार के द्वारा। ये आपको ध्यान में रखना दोस्तों। और इसके मिनिस्टर कौन है ध्यान में रखना, ये भी आपसे पूछा जाता जा सकता है। तो दोस्तों असम के जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं सर्बानंद सोनोवाल, इन्हें आप जानते होंगे दोस्तों, और ये ही आयुष मंत्रालय के मंत्री हैं, आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। अगले क्वेश्चन की मैं बात करूं, हाल ही में किस संगठन द्वारा शून्य अभियान की शुरुआत की गई? तो दोस्तों ये शून्य अभियान लॉन्च किया गया नीति आयोग के द्वारा। क्यों लॉन्च किया गया? जीरो पॉल्यूशन यानी कि इलेक्ट्रिक व्हीकल को बढ़ावा देने के लिए जीरो पॉल्यूशन ये लॉन्च किया गया या जीरो अभियान लॉन्च किया गया। किसके द्वारा? नीति आयोग के द्वारा। ये आपको ध्यान में रखना है। बेसिकली इसका जो ऑब्जेक्टिव है, शहरी क्षेत्रों में डिलीवरी के मामले में इलेक्ट्रिक वाहनों को अपनाने में तेजी लाना। यह ध्यान ध्यान रखिएगा दोस्तों, नीति आयोग जो भी लॉन्च करता है वो इम्पोर्टेंट होता है, जो भी स्कीम होती है वो एग्जाम में पूछी जाती है। नीति आयोग के चेयरपर्सन की मैं बात करूं, नरेंद्र मोदी हैं, यानी कि भारत के प्रधानमंत्री होते हैं नीति आयोग के चेयरपर्सन, और सीईओ है करंटली अमिताभ कांत। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, भारत की पहली महिला उत्खनन इंजीनियर कौन बनी है? यानी कि इंग्लिश में बात करूं, first women to be excavation engineer कौन बन गई है? तो दोस्तों इनका नाम है शिवानी मीना बन गई है दोस्तों। आप देख सकते हैं फोटो, शिवानी मीना जो कि भारत की पहली महिला उत्खनन इंजीनियर बन चुकी हैं। दोस्तों अगर मैं बात करूं आईआईटी की, तो आईआईटी जोधपुर से बिलोंग करती हैं और ये भारत की पहली हाल ही में महिला उत्खनन इंजीनियर बनी है। और दोस्तों हमेशा मैं बता चुका हूं, जो पहली बार होता है इंडिया में या विदेश में होता है, कहीं भी होता है, वो हमेशा इंपॉर्टेंट होता है एग्जाम में। तो याद रखिएगा शिवानी मीना भारत की पहली उत्खनन इंजीनियर बन गई हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, ट्यूनीशिया की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन बनी है? अगर मैं बात करूं ट्यूनीशिया की, तो दोस्तों ये फर्स्ट फीमेल प्राइम मिनिस्टर बन गई है ट्यूनीशिया देश की। दोस्तों क्या नाम है इनका? इनका नाम है नजला बोडेन रमधाने। ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों, या आप नजला बोडेन याद रख सकते हैं, पूछा जा सकता है एग्जाम में। ट्यूनीशिया की पहली प्रधानमंत्री हाल ही में कौन बनी है? तो नजला बोडेन रमधाने बनी है, ये आपको ध्यान में रखना। ये अगर मैं क्रम के तौर पर बात करूं तो ये तैंतालीसवीं प्राइम मिनिस्टर बनी है ट्यूनीशिया की और प्रथम महिला प्रधानमंत्री बनी है ट्यूनीशिया देश की। और दोस्तों प्रेसिडेंट करंटली कौन है ट्यूनीशिया के, वो है कैस सईद। और यहाँ की करेंसी है दोस्तों ट्यूनीशियन डिनार, ये भी आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। अगले क्वेश्चन की मैं बात करूं, हाल ही में मिस अर्थ 2021 इंडिया कौन बनी है, पूछा जा सकता है एग्जाम में मिस अर्थ के बारे में। तो दोस्तों ये जो बन गई हैं हाल ही में मिस डिवाइन ब्यूटी पिगमेंट प्रतियोगिता हुई थी, जिसमें मिस अर्थ 2021 इंडिया बनी थी रश्मि माधुरी। रश्मि माधुरी कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु से बिलोंग करती हैं, आपको ध्यान में रखना है। और दोस्तों इसमें एक और अवार्ड दिया गया था ब्यूटी विद ए रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये मिला था वंशिका परमार को, जो कि हिमाचल प्रदेश से बिलोंग करती हैं, ये भी आपको ध्यान में रखना है। लेकिन ज़रूरी बात यह है आपको मिस अर्थ 2021 इंडिया जरूर याद रखना है, जिनका नाम है रश्मि माधुरी, ये आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। अगले क्वेश्चन की मैं बात करूं, अगला क्वेश्चन है आईपीएल का चौदहवां संस्करण किसने जीता? एवरग्रीन क्वेश्चन है दोस्तों, हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है आईपीएल के बारे में। और आपको ये भी ध्यान में रखना है आईपीएल का इस बार कौन सा संस्करण था, तो दोस्तों ये चौदहवां संस्करण था। ऐसे भी आपसे स्टेटिक जीके में पूछा जा सकता है कि वर्ष आईपीएल दो हज़ार वर्ष 2021 में आईपीएल का कौन सा संस्करण खेला गया, तो चौदहवां संस्करण खेला गया। इसे किसने जीता, तो दोस्तों इसे जीत लिया है चेन्नई सुपर किंग ने, ये आपको ध्यान में रखना है। किसे हराकर? कोलकाता नाइट राइडर को हराकर। अगला क्वेश्चन देख लेना है। अगला क्वेश्चन है पुस्तक accelerating India seven years of Modi government, यानी कि मोदी सरकार के ऊपर है दोस्तों ये पुस्तक, पूछी जा सकती है एग्जाम में। और दोस्तों accelerating India seven years of Modi government इस बुक का नाम है और इस बुक के ऑथर हैं दोस्तों के जी अल्फांस। क्या नाम है दोस्तों? के जी अल्फांस इनका नाम है। और इसका जो विमोचन है यानी कि जो लॉन्चिंग है वो की थी उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है द कस्टोडियन ऑफ ट्रस्ट के लेखक कौन है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पुस्तक है दोस्तों, पूछी गई भी है 2021 की परीक्षाओं में। इसका बुक का नाम है द कस्टोडियन ऑफ ट्रस्ट. अगर मैं बात करूं दोस्तों ये जो बुक लिखी है ये रजनीश कुमार ने लिखी है, इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि एसबीआई के ये पूर्व चेयरमैन रह चुके हैं रजनीश कुमार, उनके द्वारा ये पुस्तक लॉन्च की गई है। इस बुक का नाम है the custodian of trunk trust a banker memoir, ये आपको ध्यान में रखना दोस्तों, पूछी जा सकती है। जो रजनीश कुमार है ये एसबीआई के फॉर्मर चेयरमैन रह चुके हैं। कोई मुझे बता सकता है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के वर्तमान चेयरपर्सन, वर्तमान अध्यक्ष कौन है? कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है वर्ष 2021 में शांति का नोबेल पुरस्कार किसे मिला? पीस प्राइज हमेशा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा ही जाएगा। तो दोस्तों ये जो मिला है ये मरिया रैसा को मिला है। मरिया रैसा जो कि फिलीपींस से बिलोंग करती हैं और दिमित्री मुरातोव जो कि रशिया से बिलोंग करते हैं, इन दोनों को अपूर्व अभूतपूर्वीय योगदान के लिए दोस्तों पीस प्राइज नोबेल का मिला है, ये आपको ध्यान रखना है। Fight for freedom of speech and expression in very adverse condition, इसके लिए दोस्तों इन्हें शांति का नोबेल पुरस्कार मिला। आपको केवल ये चीज़ ध्यान में रखनी है, मारिया रेसा को मिला है, दिमित्री मुरातोव को मिला है। अगर मारिया रेसा को मिला है, ये किस देश से बिलोंग करती हैं? तो फिलीपींस से बिलोंग करती हैं मारिया रेसा, ये आपको ध्यान में रखना है। दिमित्री मुरातोव से आप नाम से ही समझ जाएंगे कि ये रशिया का नाम है। तो दोस्तों रशियन नेम ऐसे ही होते हैं, दिमित्री मुरातोव ये रशिया से बिलोंग करते हैं, ये आपको ध्यान में रखना है। तो दोस्तों वर्ष 2021 में इन्हें शांति का नोबेल पुरस्कार मिला था। दोस्तों अगले वीडियो यानी कि पार्ट थ्री के साथ हम जल्द हाजिर होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।